दो लोग एक दूसरे से तब मिलते हैं जब उनके रिस्पेक्ट टू लाइफ पार्टनर उन पर चीट करते हैं इसके बाद क्या होता है यही आज की हमारी मूवी की स्टोरी राइन है आज की हमारी मूवी एप्रिल्स नो यह 2005 की कोरियन रोमेंटिक मूवी है वीडियो स्टार में इससे देखना मत भूलीए बीना किसी देरी के मूवी को एक्स्ट्रेंट करना स्टार्ट करते हैं हमारी इस मूवी का मैं क्या आपना क्या निसूल या फॉस्ट इन-बिया करता है दिखते हैं रॉक शोस में बीट के हिसाब से जो लाइट्स बदलते हैं इसी इंस्टोलेशन का काम इंसु का आए यह काम पर था और अजानक से इसे कौल आ गया वे जल्दी से वहाँ से निकल गया इसके बार डारेक्ली यह वह हॉस्पिटल में आया हो में दिखते हैं सुक्सिन में हमें पता जलता है कि इंसु की वाइफि का एकसिड़न्ट हुआ था तो इंसू की वाइफि कभी ड्रिंक नहीं करती इसे बाद इन्सू और सुयंग ये सब चीज़े उठा लेते हैं इसमें उन्हें प्रोटेक्शन भी दीख सकता है जिस गाड़ी में इनके पार्टनर्स का एक्सिडेंट हुआ था ये भी वो नोटीस करते हैं जो चीज़े इन्हें पुली स्टेशन से मिली है इसमें एक कैमेरा भी था इस कैमेरा को सुयंग चेक करती है और उसे बहुत बुरा रखता है इन दोनों के लिए मिस्टरी है कि उनके लाइप पार्टनर गर से इतने दूर क्या कर रहे थे इन्सू अपने वाइफ के ओफिस में कॉल लगाता है वह उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ ने वैकिशन के लिए चुट्टी ली थी इन्सू को उसकी वाइफ कहें कर गई थी कि वो काम के लिए जा रही है अब इन्सू और सुयंग इन दोनों को लगता है कि उनके पार्टनर चीट कर रहे थे नेक सील में हम देख सकते है कि इन्सू से मिलने के लिए उसके फादर आते है वो फादर से जूट कहता है कहता है कि उसकी वाइफ बिजनेस ट्रिप पर आई हुई थी उसे फिर से सीटी में यानि स्यूल जाना पड़ेगा जहाँ पर एक्सिडन्ट हुआ है ये इन्सू के वर्क प्लेस यानि स्यूल से बहुत दूर है वो अपने सब काम छोड़कर यहां आया हुआ था तो उसे फिर से घर जाना पड़ेगा इन्सू अपनी वाइफ का फोन चीक करता है पर वहाँ एक पासवर्ड है वो अलग-अलग पैटर्ण ट्राय करकर देखता है तो फाइनली अन्लॉक हो जाता है इस फोन में उसकी वाइफ और स्यूं के हस्बन इन दोनों में जो भी कनवसेशन हुई थी ये सब कुछ वो पढ़ सकता है ये पढ़कर वो बहुत डिस्टब होता है स्टेस की वज़े से उसके नाक से भी खुन बहने लग चुका है जब वो काम पर जाता है तो उसका फ्रेंड उसे एडवाइस करता है कि थोड़े दिन अब तू आफ ले लो पिछली बार अचनक से शोड़ छोड़ कर वो चला गया था इसी वज़े से उसके प्रोड़ेसर उस पर नाराज है वो भी फिर से अपनी वाइफ के पास जहाबर एक्सेलेंट हुआ है वह पहुच आता है जिस होटेल में वो रह रहा था उसी होटेल में सुयंग भी रह रही है एक दुसरे के आमने सामने आते है इसी उसे बात करता है कहता है मैंने पुलिस को कहा कि मेरी वाइफ एक बिजनेस ट्रिप पर आई थी या तुम्हारे हस्बन भी बिजनेस ट्रिप पर आई थे सुयंग कहती कि हाँ इसी बोलता है कि मेरी वाइफ फैकेशन के लिए आई थी तुमने पुलिस को जो कहा वो सही कहा इन दोनों को अपने पार्टनर्स के बारे में पता है ये प्रिटेंड नहीं कर सकते हैं इन्हें कुछ भी पता नहीं है रात में जब इन्सु अपनी वाइफ को देखने के लिए आता है तो सुयंग वहाँ खड़ी हुई थी उसके हस्बन का किसके साथ अफेर चल रहा था या ओ देखना जाती थी इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों मेडिकल स्टोर पर मिलते हैं जो भी सब इनके साथ हो रहा है तो इन दोनों को sleeping problems आ रहे हैं आगे चल कर सुयंग इन्सु से बात करती है पुछती है कि तुम्हें उन दोनों के बारे में कैसे पता चला इन्सु कहता है मेरी वाइफ के फोन में सब messages थे सुयंग से पुछता है कि तुम्हें कैसे पता चला कहती है कि जो camera पुलिस ने हमें दिया था वो मेरे husband का नहीं था सुयंग फिर सब messages पढ़ती है और इन्सु को camera देती है camera की video clip में वो देख सकता है कि उसकी वाइफ सुयंग के husband के साथ intimate हो रही थी इसके बाद वो अपनी wife को देखने के लिए hospital में आया उसके wife की और सुयंग के husband की condition बहुत ही critical है तो किसी से भी बात नहीं कर सकते है इन्सु अपनी wife से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था नेक सिन में हम देखते हैं कि उसका friend उसे मिलने के लिए आया हुआ है उसे सहारा देता है और कहता है कि worry मत करो तुम्हारी wife ठीक हो जाएगी जब सब बात इन्सु अपने friend से कहता है तो उसे बहुत ही शर्मेंदा महसुस होता है वो friend से कहता है यह सब मेरी ही गलती थे तो मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे वो अब अपने friend से भी बात नहीं करना चाहता उसे भी जाने के लिए कहता है वो बहुत ही drunk हो चुका था और directly सुयंग के room तक आया उसने उसे कहा मुझे तुमसे बात करनी है पर वो कोई भी बात कर सके इसके हालत में नहीं था सुयंग अपने room से बाहर निकल गई और वो वही सो गया अगले दिन इनसुने जो भी किया इस सब के लिए सुयंग से उस्वारी कहता है इसके बाद हम देखते हैं कि इनकी government official से बात होती है यहां में पता चलता है कि इनके partners का accident इसी और गाड़ी से टकरा कर हुआ था जो दुसरा आदमी था उसकी date हो चुकी है एक government official उनने कहता है गाड़ी कौन चला रहा था यह अब तक पता नहीं चला है settlement कैसी होगी यह भी unclear है यह इन दोनों से कहता है यह उस आदमी की funeral पर तुम दोनों को जाना चाहिए यह उस आदमी की काव में पहुँचते है वहाँ पर उसकी mother इनका welcome करती है उनसे पूछती है क्या तुम मेरे बेटे के friends हो यह सच-सच उसे बता देते है सुनकर रोने रखती है गय थी है यहाँ आने की तुम्हें कोई भी जरूरत नहीं थी निकल जाओ यहाँ से जब उस आदमी के brothers को पता जलता है वह इन्हें मार मार को निकाल देते है यह सब situation देखकर इनको बहुत बुरा लगा गर आते वक्त इनसु बहुत रो रही थी next day इनसु जब अपनी wife का clean up कर रहा था तो अचानक से वह interest खो देता है इनसु अपनी wife से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था उसे पूछता है कि तुमने ये किया क्यो आज रात भी उसे नीन नहीं आती बहार स्नो पड़ा था तो स्नो पाल बना कर वो fake रहा था यह सब सुयंग अपनी room से देखती है वो भी फिर उसे बात करने के लिए नीचे आती है तो स्नो पाल फेक रहा था तो उसे पुछती है क्या तुम athlete थे इनसु अपनी profession के बारे में उसे कहता है वो गहती है यह तो बड़ा interesting काम है इनसु को इतना अच्छा नहीं लगता वो सुयंग से पुछता है कि तुम क्या करती हो गहती है कि मैं housewife हूँ इनसु कहता है कि वो भी बहुत ही hard work है सुयंग को उसके husband ने इस तरह से कभी भी acknowledge नहीं किया था तो यह सुनकर उसे अच्छा लगता है यह दोनों फिर dinner करने के लिए एक hotel में आते है सुयंग इनसु से पुछती है तुम और तुमारी wife तुम दोनों कैसे मिले थे इनसु कहता है कि मेरी wife photographer थी तो college का photo लेने के लिए वहाँ आई हुई थी वो जब अपनी wife के college का नाम बताता है तो सुयंग भी कहती है मेरा husband भी उसी college में था शायद तब से वो एक दुसरे को जानते थे इनसु पुछता है कि तुम और तुमारे husband कैसे मिले थे वो गया दी कि मेरा arrange marriage था तुमारी wife का career था इसलिए शायद मेरे husband को पसन आई होगी वो इनसु से पुछती है जब तुमारी wife को होश आएगा तुम क्या करोगे इनसु मजाग में कहता है कि मैं उससे revenge लूँगा ये दोनों इस पर बहुत आस्ते है सुयंग भी मजाग मजाग में कहती है कि हम दोनों में अगर relationship होगे तो दोनों बोखला जाएंगे इसके बाद इनका dinner खतम होता है अगले दिन lunch भी ये एक साथ करते है इनसु फिर से अपने काम continue करने के लिए सुयंग के साथ सियोल पोशता है एक रात ये बाहर walk के लिए आते है इन्हे walk तो करना था पर सुयंग को बहुत धन्ड लग रही थी सुयंग कहती है क्यों ना हम भागते भागते कार तक जाया ये दोनों फिर ऐसा ही करते है अब नेक सिन में हम देखते है कि फिर से hospital में पोश चुके है एक छोटा सा plant buy करकर सुयंग इनसु को देती है ये थी है कि इसका अच्छा सा खैल रखना इनसु भी खहता है मैं सही सा इसका खैल रखूँगा इसके बाद हम देखते है कि एक दिन फिर से एक दूसरे सी मिले है इसके बाद एक दूसरे के साथ intimate हो गए अब नेक सिन में सी के पास ये walk कर रहे है सुयंग इनसु से पूछती है तुमारा फेवरेट सीजन कौन सा है इनसु कहता है मुझे स्प्रिंग बसन है सुयंग को विंडर अच्छा लगता है इनसु कहता है कि मुझे स्नो भी अच्छा लगता है वो विश करता है स्प्रिंग में स्नो गिरना चाहिए इसके बाद एक दूसरे के साथ ये सेल्फी लेते है इंसु ने अभियापी जो कहा कि इस स्प्रिंग में स्नो गिरना चाहिए इन दोनों के फेवरेट सीजन अलग-अलग है पर ये चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए इसी के लिए ये पॉसिबल नहीं है पर इस बात के बात इन दोनों ने सेल्फ लिया जो मुमेंड इनके पास है कि ये कैप्चर करकर रखना चाहते हैं एक दिन एक दूसरे के साथ ये थे तो इनसु के फादर इनलो वहाँ आ गए सुयंग को उसने चिपा दिया और उनके साथ वो आगे चला गया ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करने लग गए थे अजानक से हॉस्पिटल में एक दिन इनसु को कौल आया उसकी वाइफ अब होश में आ चुकी है वो उसे देखने के लिए गया पर नर्स ने कहा कि अब ये होश में आ चुकी है पर जादा कुछ बोल नहीं सकती है इनसु फिर अपनी वाइफ का बहुत खयाल रखता है ये सब सुयंग नोटिस कर रही थे जो भी हुआ है पर फिर भी अपने हस्बंड को मिस कर रही थे डॉक्टर से बुचती है कि मेरे हस्बंड की कंडिशन में या कोई चेंजिस आये डॉक्टर कहते है कि कोई भी चेंजिस नहीं आये अगर तुम जाती हो तो सियोल में उन्हें एडमेट कर सकती हो जिनके साथ तुमारे हस्बंड का एक्सिडंट हुआ था वो अब सियोल शिफ्ट हो रही है यानि कि इंसु अपनी वाइफ को लेकर सियोल जा रहा है ये सुनकर वो हर्ट होती है जब वो फिर से इंसु से हॉस्पिटल में मिलती है तो कहती है तुम अब खुश होंगे तुम और तुमारी वाइफ सियोल जाने वाले है गुसे में वहाँ से वो चली जाती है इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया उसके साथ वो डिनर पर जाना जाता था और सुयंग ने उसे मना कर दिया इनसु ने कहा कि मैं तुमारे लिए वेट करूँगा इसके बाद हम देखते हैं तोनों फिर से इंटिमेट हो जाता है इनसु अवण डै करता है अगर हम हमारी लाइफ में बहुत पहले और बहुत बात मिले होते है तो हमारी लाइफ कैसी होती है उसे लगता है कि ऐसा अगर होता तो इन दोनों की situation अब बहुत अलग होती है इसके बाद डॉक्टर ने सुयंग को call किया और बताया तुमारे husband की date हो चुकी है सुयंग की husband की तबियत अचाना इसे बिगट गई थी जब funeral होता है तो इनसु भी अपने condolence देने के लिए आता है अब थोड़े दिन गुजर चुके है और इनसु की wife अब बात कर सकती है वो इनसु को thank you कहती है कहती है सब चीजों के लिए thank you इसका मतलब है उसने इसके साथ इतना बुरा किया फिर भी इनसु ने उसे help की इसके लिए thankful है एक बार इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया पर सुयंग वहाँ से चली जा चुकी थी इसके parallel में इनसु के घर के बाहर हम सुयंग को देखते है उसे देख देखकर वो बहुत रो रही थी इनसु भी बहुत रोया नेक सीन में हम देखते है कि इनसु अपनी वाइफ के साथ था उसके वाइफ उसे पुछती है जो भी हुआ इसके बारे में क्या तुमें questions वेगरा कुछ भी नहीं पुछने इनसु कहता है पहले पुछने थे अब मुझे कोई भी फरक नहीं पड़ता वो अपनी वाइफ को बता देता है कि सुयंग का husband मर चुका है वाइफ रोनने लगती है तो इनसु डोर बन करकर वहाँ से जा रहा है इस सीन में इनसु ने कहा कि अब उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता अबनी वाइफ को उसने हमेशा के लिए छोड़ दिया है नेक सीन में हम उसका सामान भी देख सकते है यानि कि यो न्यू होम में अब मुविन कर चुका है इसके बाद हम देख सकते है कि इनसु अपने काम में इंगिच होता है यह जो सीजन चल रहा है इस स्प्रिंग का है जो उसका फेवरेट है अचानक से वहाँ बर्फ किरने लगता है जो सुयंग का फेवरेट सीजन है मुविन में हमने देखा है कि इनसु को लग रहा था इस शायद स्प्रिंग और विंटर एक साथ आ जाए और ऐसा ही हुआ है यानि कि एक दूसरे से अब वो मिल चुके है इसको justify हमारा next scene करता है हमें स्नो में गाड़ी चलती हुए दिखती है और इन दोनों के आवाज बैकराउन में आते है अब एक दूसरे के साथ ये है इसी तरीखे से somewhat black and white और happy ending हम देख सकते है जाने से पहले फिर से एक reminder मैंने romantic movie explanation के लिए अलग सा channel बनाया है जिसका नाम है Romeo इसकी link आपको description में मिल जाएगे अगर आपको वीडियो चलागा तो please इस वीडियो को like करतीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो please इस channel को subscribe करतीजे और bell notification icon दबने मर्द फूलिया है हम फिर से मिलेंगे और एक नए movie के साथ तब तक रहे thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया